नमस्कार। पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर शेख राशिद ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और कहा था कि इंडिया जो है वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोई कोशिश नहीं छोड़ता। इनफैक्ट डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कैसे नहीं छोड़ता ये उन्होंने एलैबोरेट नहीं किया, लेकिन हमें समझ में आता है वो क्या बोलना चाह रहे थे। वो ये बोलना चाह रहे थे कि डिस्टेबलाइज करने का मतलब हम उनके पास आतंक फैला रहे हैं। इसके कुछ ही घंटों के अंदर अंदर पाकिस्तान Afghanistan बॉर्डर पर पाकिस्तान के पांच फौजियों की हत्या कर दी गई और ये हत्या जो हुई वो पाकिस्तान की डीजीआईएसपीआर के हिसाब से वो तालिबान की तरफ से हुई, यानी कि Afghanistan की साइड बॉर्डर से लोग आए, आके मार के चले गए। Afghanistan ने इस बात को डिनाई कर दिया कि हमने नहीं किया, ये ये पाकिस्तान के अपने अंदर से हुआ है। इनफैक्ट ये वही काम है जो पाकिस्तान दुनिया के साथ पिछले तीस साल से करता आ रहा है, हर चीज़ डिनायल मोड में कि हमने नहीं किया, हम नहीं जानते। आज अपना ही मेडिसिन उनको मिल रही है। इनफैक्ट अगर आपको इस चैनल की कंटेंट पसंद है, आप इस चैनल को पसंद करते हैं तो ज़रा सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट खबर मिलती रहे। अब आते हैं वापस इस खबर पे। शेख राशिद ने कल जो बोला था, बोला था सत्तर हज़ार से अस्सी हज़ार हमारे सैनिक मारे जा चुके हैं आतंक के खिलाफ लड़ाई में, और उसमें यह भी बोला कि ये हम आतंक के खिलाफ सैक्रिफाइस देंगे चाहे तहरीक तालिबान को हमें ख़त्म करना पड़े। लेकिन <clears throat> sorry, उन्होंने ये भी बोला कि डोर्स, दरवाजे जो हैं बातचीत के बंद नहीं हुए, खुले हैं, बातचीत के दरवाजे खुले हैं। उसकी पेशकश देने के कुछ ही घंटों के अंदर आकर उन्होंने पांच सैनिक मार दिए। ये दूसरा सबसे बड़ा हमला था Afghanistan की साइड से जब से तालिबान वहाँ आई है तब से, मतलब अगस्त में आई थी, अगस्त के बाद से ये दूसरा सबसे बड़ा हमला था। डीजीआईएसपीआर ने, यानी कि pakistan army की जो स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने स्ट्रांगली कंडेम किया। उन्होंने ये बोला कि militants from the side of Afghanistan across the international border open fire on Pakistani troops in Kurram district. अब पाकिस्तान ने इसे कंडेम किया, बोला स्ट्रॉन्गेस्ट टर्म्स में हम कंडेम करते हैं। स्ट्रॉन्गेस्ट में क्यों कंडेम कर रहे हो, तुम्हारे अपने आदमी हैं, कॉलर से पकड़ के कंडेम करो ना भाई। तुमने बैठाए थे वहां पे, तालियां बजी थी पाकिस्तान के, वो कौन थे वो जो झंडे लहरा रहे थे, तुम्हारा वो लाल मस्जिद वाला, उसको पकड़ लो, उसी की मेहरबानी से हो रहा है, वही सपोर्ट करता है ना। आप लाल मस्जिद वाले के खिलाफ एक्शन नहीं ले पा रहे जो आपके कंट्री की पार्लियामेंट से तीन किलोमीटर दूर बैठा है, वो तालिबान का क्या बिगाड़ लोगे। खैर anyways, coming to the soil के ये बोला Pakistan strongly condemns the use of Afghan soil by terrorist for activities against Pakistan and expects that the interim government uh, from in Afghanistan will not allow conduct of such activities against Pakistan in future. अब ये कि हम अलाउ नहीं करेंगे आगे इन फ्यूचर, ये अभी तक हुआ ना, ऐसे ही आगे भी होगा।
आप एक ऐसी गवर्नमेंट को जिसको आपके डीजीआईएसआई खुद जाके बनवा के आए थे, फैनफेयर के साथ बनवा के आए थे, उस गवर्नमेंट को आप वार्निंग दे रहे हैं क्या? वो आपकी परवाह करता है? ये आप, वो आपके सैनिक कभी दो मारता है, कभी तीन मारता है, वो आपको बॉर्डर पे उसने आपको दुखी कर रखा है और आप बोल रहे हो कि will not allow. Menace of terrorism बोला तो आतंक जो है वो आपको जो मारता वही होता है। खैर एनीवेज, pakistani army ने अब तक ये नहीं बताया कि ये कौन से ग्रुप ने किया काम, और तहरीक तालिबान जो है उसने बोला कि भाई तहरीक सॉरी तहरीक बोला नहीं, तहरीक तालिबान पे शक जा रहा है जो कि Afghanistan साइड के उसमें है, Afghanistan की अंदर है और तालिबान से उनके अच्छी रिलेशंस हैं। तालिबान चाहता भी नहीं कि उन पर कोई एक्शन लिया जाए, रीज़न बीइंग कि उनको लगता है कि तहरीक तालिबान जो है ये हमारा ही ग्रुप है, अगर हम इनके खिलाफ एक्शन लिया तो ये भी हमारे खिलाफ हो सकते हैं, और इन ये जब पाकिस्तान पे इतने बड़े बड़े हमले कर सकते कर सकते हैं तो हमारी क्या औकात है? हमारे पास तो पचास हज़ार सैनिक हैं, पचास हज़ार भी नहीं है उनके पास, इनफैक्ट और भी कम है। पचास हज़ार टोटल मिला के जितने भी आतंकी संगठन उन्होंने रखे थे काबुल पे कब्जा करने के लिए, वो सबके अब आतंकी संगठन बट गए सारे। तहरीक तालिबान के पास ज़्यादा नहीं है, पंद्रह से बीस हज़ार हो सकता है, तीस हज़ार एस्टिमेट तीस हज़ार तक जाते हैं। लेकिन छोटे छोटे जो ग्रुप्स थे, स्प्लिंटर ग्रुप्स जो थे, जो कि उस समय तालिबान के साथ थे, वो सारे मिल के पचास हज़ार बन रहे थे। अब वो पचास नहीं रह गया। टीटीपी के पास खुद के पास बीस हज़ार के आसपास बताए जाते हैं। अगर ये ये जो हैं टीटीपी के बीस हज़ार तालिबान से लड़ने लगे तो तालिबान को उखाड़ के फेंक सकते हैं। ये बात तालिबान को अच्छी तरह से पता है, इसलिए तालिबान उनके खिलाफ एक्शन नहीं लेना चाहता है। अब शेख राशिद ने एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस की आज और बोले कि अपने प्रॉमिस तालिबान को पूरे करने चाहिए और क्रॉस बॉर्डर अटैक नहीं होने चाहिए। प्रॉमिस पूरा करना चाहिए। आपने कभी किया किसी के साथ प्रॉमिस पूरा? पाकिस्तान किसी के साथ प्रॉमिस पूरा करता नहीं है। अमेरिका को कैसे धोखा दिया था, वैसे ही धोखा तालिबान ने आपको दे दिया। आपके हामिद गुल बोल के गए थे कि हमने अमेरिका की मदद से तालिबान को हराया और अब हम अमेरिका की मदद से ही अमेरिका को हराएंगे, राइट। अब उसके बाद तालिबान ने आपकी मदद से ही आपको हरा दिया, उससे दो कदम आगे तालिबान ने काम किया। खैर एनीवेज, तालिबान ने खुद डिनाई किया कि हमारी टेरिटरी से कोई आतंक नहीं आया था, ये उनके अपने अंदर के आतंकी हैं जो ये काम कर रहे हैं, हमें कोई मतलब नहीं है और हम जानते भी नहीं किसने किया। पाकिस्तान की जो इनफैक्ट Afghanistan की जो गवर्नमेंट के डिप्टी स्पोक्स पर्सन है बिलाल करीमी, उन्होंने बोला नो वन, किसी को भी हम अलाउ नहीं करेंगे, no one will be allowed to use Afghan soil against the neighbouring countries.
Afghanistan की ज़मीन से पड़ोसी देशों पर कोई हमला नहीं करने दिया जाएगा। वो तो बोलेंगे, वो तो ये क्लेम नहीं कर लेंगे कि उन्होंने करवाया है, तो वो तो बोलेंगे। जैसे पाकिस्तान बोलता है हमें नहीं पता बॉम्बे में अटैक कहाँ से हो गया, मुंबई में, हमें नहीं पता कश्मीर में कैसे आते हैं। तो वो ये चीज़ आप ही ने तो सिखाई है, अब आप इसका मज़ा लीजिए, मज़ा तो मिल रहा होगा ना। इनफैक्ट अभी imran khan वहाँ चाइना में थे तब भी अटैक हुआ था, बहुत बड़ा हुआ था, हमला हुआ था। imran khan जिस दिन जा रहे थे वो नौशकी में, पंजोर में, वहाँ पे आपने तो माना कि सात आठ ही मरे आपके आतंक, आपके पुलिस वाले, आर्मी वाले, लेकिन ऑपरेशन तीन दिन तक चला। ठीक है, बाहर की खबरें जो दूसरे लोग बता रहे हैं, इंडिपेंडेंट न्यूज़ है, वो ये बता रही है सौ से ज़्यादा मरे, लाशें भी ज़्यादा दिख रही हैं। मैंने अपने ही प्रोग्राम में दिखाई, ठीक है, कि लाशें ज़्यादा दिख रही। तो ऐसे सूरत हाल में जब आपके ऊपर हमले पे हमले होते जा रहे हैं, तो चाइना क्या आपका इन्वेस्टमेंट कर देगा? क्या आप पूरी वर्ल्ड से इन्वेस्टमेंट मांग रहे हैं, क्या आ जाएगा? और क्या आपका लाहौर सेफ रह जाएगा? हमला हमला लाहौर में भी हो रहा है, हमला इस्लामाबाद में भी हो रहा है, सिंध तो कभी भी अछूता नहीं था, और बलूचिस्तान के क्या हालत है वो तो सबको पता है, दुनिया में सबको पता है कि बलूचिस्तान की क्या हालत है। एन डब्ल्यू एफ पी यानी कि खैबर पख्तूनख्वा, अब तो आपको दिख ही रहा है क्या हालत है। आप ब्लेम करते हो Afghanistan को और Afghanistan सीधे मना कर देता है। आपकी बॉर्डर पर फेंसिंग लगाने की कोशिश करते हो, वहाँ से वो तालिबान तीन चार आपके आर्मी वाले मार देता है। तो क्या इसी दिन के लिए आपने तालिबान को काबिज़ किया था? इसी, इससे बेहतर तो अशरफ गनी सरकार थी जिसको आपने हटवा दिया। उसके टाइम पे ऐसी कोई खबरें नहीं मिलती कि बॉर्डर पे फायरिंग हुई है, बॉर्डर पे लोग मारे गए, आप पता पाकिस्तानी सैनिक मारे गए, ऐसी कोई खबर नहीं मिल रही थी। कुछ दिन और रुक जाइए, ये पाकिस्तान के ये फवाद चौधरी और ये शेख राशिद और imran khan खुद बोलेंगे कि अशरफ गनी सरकार इससे बेटर थी, यार ये क्या ले आए हम। और वही जो आजकल कोर कमांडर पेशावर है, वही अगर पता नहीं है, वैसे तो सुना है कि बाजवा साहब दूसरा अपना वो मांग रहे हैं, दूसरा एक एक्सटेंशन मांग रहे हैं, और imran khan भी खुद भी एक वो ले चुके हैं, एक डिसीज़न ले चुके हैं कि एक नया आर्मी चीफ अनाउंस करना है उन्होंने। इस जद्दोजहद में कौन जाता है कौन बचता है किसी को नहीं पता, लेकिन हाँ, अगर फैज़ हामिद बने तो उसके बाद क्या सिचुएशन होगी, क्योंकि ये लोग फैज़ हामिद के पाले हुए बच्चे हैं सारे, जिन्होंने उन्हें पाला पोसा था, और आज वो फैज़ हामिद की उसी महान सेना, छः लाख की सेना और वो न्यूक्लियर वेपन वाली सेना को ही एक बार में मार रहे हैं। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।